अब देशन कर वाली हूं हमारे गोवर्धन दारी कनहया का वैसे तो मैंने आपको कई बार अपने चैनल पे महादेव के दर्शन कराए हैं उनकी मंदिरों के बारे में बहुत सारी इंफोमेशन दी है बताया है लेकिन आज हम आये हैं काशी के गोवर्धन दारी मंदिर में कृष्ण कनहया का दर्शन करने तो चलिए आपको भी दिखाते हैं कि कैसी है काशी की गोवर्धन दारी मंदिर अगर बात करूँ यहां के लोकेशन की तो बहुत ही इजी है इस मंदिर तक पहुचना आपको बस नमोगाट पर आना है और नमोगाट पर ही इस्तित है हमारे गुवर्धन धारी का मंदर यह है हमारे काशी के गुवर्धन धारी और यहाँ पर आपको कृष्ण कनहिया का दर्शन करने का मौका मिलेगा जो स्वयम अपने हाथ में गोवर्धन परवत को उठाये हुए है इसलिए इस मंदर का नाम है गोवर्धन धारी क्योंकि यहाँ पर कनहया की मूर्ती में आप देख सकते हैं कि उन्होंने गोवर्धन परवत को उठाया हुआ है जै कनहया लाली की पर वैसे तो ये मंदर काशी के प्राचीन मंदिरों में से एक है, बहुत सालों से यहाँ पर ये मंदर है, लेकिन आज भी बहुत सारे काशी वासियों को इस मंदर के बारे में नहीं पता, इसलिए मैंने सूचा कि एक dedicated वीडियो इस मंदर पर मुझे सरूर बनाना चाहिए, त तो हमारे दुर्गा कुंडेरिया में स्थित है, और ये मंदर है हमारे राजखाट के पास, और जैसा कि आप देख सकते हो कि मंदर के बाहर भी कृष्ण जी की कितनी सारी आखरितियां आपको दिवारों पर देखने मिलेंगी, जहां पर कृष्ण लीलाएं चल रही है, कही पर ये शोधा मैया को चेर रहे हैं, तो ऐसी बहुत खुबसूरत सी आखरितियां आपको यहां की मंदर की दिवारों पर भी दिखेंगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चानल को आगर नए हो तो चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा, तो अधर आपको फ्यूटर के भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें, You can also follow me on Instagram and Facebook, links are in the description. Thank you so much for watching and I'll see you next time. Bye-bye.